जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस सीरीज में जिसमें हम न्यूज़पेपर का एनालिसिस करते हैं। the Hindu, Indian Express दोनों को ही साथ में देखते हैं जिससे कि आपको एक ही जगह पर सभी मिल जाए। अब देखिए, हमें एक हफ्ता हो गया है जिसमें हम दो दिन का न्यूज़पेपर एक साथ कवर कर रहे हैं, तो इससे अब आपको भी अंदाजा हो गया होगा, आपको भी आइडिया हो गई होगी कि हमें किस तरीके से करना चाहिए, मतलब हर दिन करना चाहिए या फिर ये जो अल्टरनेट डेज हम कर रहे हैं इस तरीके से करना चाहिए। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में इसके बारे में ज़रूर बताइए कि आपको अब क्या लगता है, क्योंकि अब आप सही क्वालिफाइड हो गए हो ये बताने के लिए कि अल्टरनेट डे सही है या फिर रेगुलर हर दिन जो है वो सही है। तो यहाँ पर हम 14 अप्रैल जो है उसका यहाँ पर एनालिसिस जो है वो देखने वाले हैं। इसमें जो भी एडिटोरियल्स हमारे काम के हैं, indian express बोलिए, the Hindu बोलिए, तो सभी को हम यहाँ पर अच्छे तरीके से कवर करने वाले हैं। अब देखिए, यहाँ पर उससे पहले जो पीडीएफ है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है, और ये जो पीडीएफ है जो हम माइंड मैप के थ्रू यहाँ पर कवर करते हैं, तो इससे आपको और ज़्यादा फायदा मिलता है क्योंकि सीधे इंटरकनेक्टेड चीज़ें होती है जिसे आपको याद रखने में काफ़ी आसानी जाती है। तो इसलिए पीडीएफ जो है वो आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, t.me/mayurmogre। आप सिंपली Mayur Mogre जो है वो भी सर्च कर सकते हो और वहाँ पर आप फॉलो कीजिए जिससे कि आपको पीडीएफ जो है वो सही तरीके से रिवीजन करने में मिल जाए। अब यहाँ पर सबसे पहले the Hindu अगर हम देखते हैं तो उसके एडिटोरियल्स हमें कौन-कौन से देखने को मिलते हैं। तो उसमें अगर हम देखते हैं तो जो हमारा सिक्स्थ पेज है the Hindu का, उसमें हमें देखने को मिलते हैं अलग-अलग एडिटोरियल्स। यहाँ पर जो बंगाल नीड टू रेडक्लिफ, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो बंगाल जो है उसकी बात की जा रही है, कंप्लीटली पॉलिटिकल है, इसलिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से। यहाँ पर क्लाइमेट चेंज नॉइस, तो ये जो है इंडिया का रोल, तो ये यहाँ पर क्लाइमेट चेंज के बारे में बात कर रहा है, उसमें इंडिया का रोल किस तरीके का रहेगा उसके बारे में बात की जा रही है। ऐसा बोला जाता है जो डेवलप्ड कंट्रीज है उनके जो भी कारनामे रहे हैं उसकी वजह से आज हम भुगत रहे हैं, और जो डेवलपिंग कंट्रीज है उनको भी वहाँ पर पेस में चलना पड़ रहा है, अपनी डेवलपमेंट जो है उसको यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ रहा है। तो इस एडिटोरियल को हम अच्छे तरीके से डिस्कस करेंगे। Then यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है, और ये अगर हम स्मॉल स्टेप देखते हैं तो ये वाला जो एडिटोरियल है ये आगे मैं आपको बताऊंगा इसका क्या मतलब होता है। उसी के साथ यहाँ पर जब हम सेवेंथ पेज देखते हैं, मतलब नेक्स्ट पेज जो एडिटोरियल का आता है the Hindu में, उसमें अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर बिम्स्टेक के बारे में बात की जा रही है। देखिए बिम्स्टेक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर हम बात करते हैं सार्क की, तो सार्क जो है वो इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है, तो बिम्स्टेक जो है उसी पर सारी उम्मीद रहती है। तो बिम्स्टेक क्या है, इसमें क्या-क्या चैलेंजेस आ रहे हैं, क्या-क्या अभी हो सकता है, इन सभी चीज़ों को इस आर्टिकल के थ्रू कवर करेंगे। काफ़ी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के थ्रू हम इन चीज़ों को देखने वाले हैं। Then यहाँ पर इमीडिएट वैक्सीनेशन जो है वो इंडियन यूनिवर्सिटी में मस्ट है। देखिए क्या हो रहा है, अभी इंडियन यूनिवर्सिटी जो है वो फिर से शुरू होने जा रही है, उसमें काफ़ी सारे प्रोफेसर, स्टूडेंट्स वो सब हमें देखने को मिलते हैं। तो इसमें दो समस्याएं निकल कर आती है। एक तो समस्या ये है कि इतने सारे लोग जो है वो अगर पॉजिटिव हो जाते हैं तो और ज़्यादा जो केसेस है वो हमारी बढ़ती हुई नजर आएगी।
दूसरी चीज़ ये है कि अगर हम सबको वैक्सीनेशन देते हैं तो वैक्सीनेशन का शॉर्टफॉल जो है वो भी देखने को मिल रहा है। तो अब किस तरीके से यहाँ पर हम करेंगे, तो इमीडिएट वैक्सीनेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इसी संदर्भ में the Hindu बोलिए, Indian Express बोलिए, दोनों में ही जो मास वैक्सीनेशन है उसके कई सारे एडिटोरियल्स हमें देखने को मिलते हैं, है ना। तो मतलब ये समझ लीजिए कि अभी और आ, मतलब जो इंडियन गवर्नमेंट है वो और एक वैक्सीन को यहाँ पर अप्रूवल जो है वो देने वाली है इमरजेंसी के तौर पर। तो क्या हो रहा है अभी हमारे यहाँ पर अगर देखा जाए तो कोवैक्सीन, कोविशील्ड इस तरीके की वैक्सीनेशन ड्राइव हमें देखने को मिल रही है और बहुत सारी जो रूमर्स है या फिर बहुत सारी चीज़ें हैं वो भी बाहर निकल कर आ रही है। जैसे कि अगर हम कोविशील्ड देखते हैं तो उससे जो ब्लड क्लॉटिंग है उसकी समस्या निकल कर आ रही है कुछ केसेस में। लेकिन फिर अगर हम देखते हैं तो ऐसा पाया गया है कि वन इन वन लाख रेशो जो है वन इन वन लाख हमें देखने को मिलता है जहां पर इस तरीके की समस्या देखने को मिल रही है। तो इसलिए इतना भी इसका डर नहीं है ऐसा बोला जा रहा है। तो मतलब वैक्सीनेशन जो है वो सेफ है और सभी ने लेना चाहिए ऐसा कहा जा रहा है। सेकेंड थिंग जो निकल कर आ रही है कि जिन्होंने फर्स्ट डोज दिया हुआ है उनका भी कोविड पॉजिटिव आ रहा है और उसी के साथ साथ जिन्होंने सेकेंड जो डोज है वो लेने के बावजूद जो कोविड पॉजिटिव है वो निकल कर आ रहे हैं। तो ऐसी भी चीज़ें हमें देखने को मिल रही है। देखिए जब तक दोनों डोजेस नहीं लेते हैं तब तक फुल इम्यूनिटी जो है वो नहीं मिलती है एंड दोनों ही डोजेस लेने के बावजूद जो केसेस निकल कर आ रहे हैं उससे हमें ये पता चलता है कि फुल इफिकेसी जो है, क्योंकि हर वैक्सीन की एक इफिकेसी होती है कि कौन से हद तक वो आपको प्रिवेंट कर रही है, है ना। तो यहाँ पर 95% तक इफिकेसी जो है वो देखने को मिल रही है। तो इसलिए ऐसा नहीं है कि दोनों ही डोज लेने के बाद आप कोविड पॉजिटिव नहीं होंगे, लेकिन अगर कोविड पॉजिटिव हो भी रहे हो तो उसकी इंटेंसिटी काफ़ी कम होती है, मतलब फैटल होने के चांसेस एकदम ना के बराबर होते हैं। तो ये चीज़ हमें देखने को मिल रही है। तो कई सारे एडिटोरियल्स में हमें ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है जो वैक्सीन से रिलेटेड अभी हमें कवर करने की जरूरत नहीं है। Then वही है लेसन जो है कोविड से, ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। Then उसके बाद अगर हम Indian Express के एडिटोरियल्स की बात करते हैं तो उसमें सबसे पहले तो एक्सप्लेन सेक्शन आता है। एक्सप्लेन सेक्शन में अगर हम देखते हैं तो इतने कुछ खास एडिटोरियल्स नहीं है। यहाँ पर रोड टू फॉरेन वैक्सीन वही है कि फॉरेन जो वैक्सीन है उसके बारे में यहाँ पर बातें की जा रही है। Then यहाँ पर त्रिपुरा ट्राइबल पोल जो है उसके बारे में बात की जाए जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पर Rajya Sabha poll before Kerala assembly, ये वाला जो एडिटोरियल है इसमें से कुछ क्वेश्चंस निकलते हैं। सिर्फ उन सवालों के जवाब अगर आपको आ गए तो मतलब समझ लीजिए पूरा एडिटोरियल आपका कवर हो गया, बाकी कुछ भी खास इसमें नहीं है। तो उन क्वेश्चंस को हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं। Then उसके बाद अगर हम नेक्स्ट एडिटोरियल पेज देखते हैं तो उसमें हमें ये सारे एडिटोरियल देखने को मिलते हैं। जैसा मैंने आपको कहा जो वैक्सीन ड्राइव है तो वही सब बूस्टर शॉट है ना, वैक्सीनेशन जो है उसके बारे में। Then यहाँ पर अगर हम देखते हैं वैक्सीन बास्केट है ना, तो यही सब हो रहा है। यहाँ पर वेलनेस वर्कफोर्स अगर हम देखते हैं तो ये एक एडिटोरियल जो है उसमें एक आ, समझ लीजिए एक बिल की बात की जा रही है जिसको लॉ में तब्दील करने की कोशिश हो रही है। तो ये क्या है, इसके फंक्शंस क्या है, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वर्कफोर्स से रिलेटेड है, वेलनेस वर्कफोर्स से रिलेटेड है, तो इसीलिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको हम काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से डिस्कस करने वाले हैं। Then उसके बाद अगर हम नेक्स्ट इस पर जाते हैं तो नेक्स्ट इसमें हमें यहाँ पर जो सीताकुची चैलेंज है ये देखने को मिलता है। अब ये देखिए सीताकुची चैलेंज जो है ये समझ लीजिए हमारे मिलिट्री फोर्सेस जो है उससे रिलेटेड है। अब जो हमारा इंटरनल सिक्योरिटी का कोर्स चल रहा है MM Academy App पर, तो उसमें हमें अलग-अलग सिक्योरिटी फोर्सेस के बारे में पढ़ना पड़ता है। तो वो जब मैं कोर्स में लूँगा, ठीक है, कोर्स में वो लूँगा तो वो मैं आपके लिए यूट्यूब पर भी पब्लिश कर दूंगा, जिससे कि आप ये सिक्योरिटी फोर्सेस के बारे में सब कुछ जान सको। तो ये एडिटोरियल लेकर हम छोटी-मोटी चीज़ें समझने में कोई मतलब नहीं है। अभी जल्दी ही जो इंटरनल सिक्योरिटी कोर्स है वो भी कंप्लीट होने जा रहा है, तो उसमें जितने भी फोर्सेस हैं हमारे उन सभी को वहाँ पर डिटेल में कवर किया जाएगा, तो वो हम यहाँ पर कवर कर लेंगे। देन यहाँ पर American fleet and Indian water, देखिए क्या है, लक्षद्वीप के पास हमारा एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है। एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में कोई भी हमारे परमिशन के बिना एंटर नहीं कर सकता है, लेकिन अमेरिका की जो फ्लीट है वो यहाँ पर एंटर कर रही है बिना हमारे परमिशन के। उसी के बारे में यहाँ पर चर्चाएं हो रही है कि यहाँ पर किस तरह की हमारी दोस्ती है, ये है वो है, जो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं अंबेडकर वी डोंट नो, देखिए एक सीरीज जो है वो चला रहा हूँ मैं फेमस पर्सनैलिटीज से रिलेटेड, फेमस पर्सनैलिटीज जो यूट्यूब पर फ्रीली भी अवेलेबल है, तो वहां पर फेमस पर्सनैलिटीज में मैंने जो बाबा साहेब आम्बेडकर है उनके बारे में डिटेल में कवर किया हुआ है, जो हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, तो उस सीरीज को आप कवर कर सकते हो, देख सकते हो, जिससे कि आपको फायदा मिल जाएगा। अ, तो इस तरीके से हमें एडिटोरियल देखने को मिलता है। शुरू करने से पहले MM Academy App जो है अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है तो जल्द से जल्द कीजिए, क्योंकि यहाँ पर मेरे द्वारा बहुत सारे कोर्सेज लाए जा रहे हैं, जैसे कि modern history, ancient history, polity, economy, internal security, disaster management. तो मतलब होलिस्टिक आपको G S one two three four सभी कोर्सेज देखने को मिल रहे हैं, जहां पर आपको बाकी कोई भी चीजें रेफर करने की जरूरत नहीं है। सब कुछ अगर आप कोर्स रेफर कर रहे हो तो कुछ भी आपको पढ़ने की जरूरत नहीं, इंक्लूडिंग N C E R Ts। काफी लोगों की क्वेरी आती है कि क्या सर N C E R T पढ़ने के बाद आपके कोर्सेज देखना है ना, N C E R T basic से मैंने सब कुछ पढ़ा है भाई साहब। यहाँ पर ऐसा मैंने ये सोचा ही नहीं है कि आपने ग्रेजुएशन जो है वो कंप्लीट किया हुआ या फिर आप ग्रेजुएशन में हो या फिर आपने फिफ्थ टू टेंथ की किताबें जो है N C E R Ts वो ऑलरेडी पढ़ी हुई है, मैंने रखा ही नहीं है। मैंने यहाँ से रखा है कि अगर आप अभी फिफ्थ स्टैंडर्ड में हो, अगर आप अभी से शुरू कर रहे हो, फिर भी आपको सारी चीज़ समझ में आ जाएगी। इतना ल्यूसिड एंड कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से मैं आपके सामने कोर्सेज जो है वो लेकर आ रहा हूँ। प्लस यहाँ पर N C E R Ts के साथ साथ जो किताबें हैं, स्टैंडर्ड किताबें हैं जो UPSC के लिए रेफर की जानी चाहिए, वो भी वहाँ पर कवर हो रही है। तो मतलब State PSC हो, UPSC हो, आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आपके लिए सबसे बेस्ट यहाँ पर जो कोर्सेस है मैं आपके सामने ला रहा हूँ। तो डाउनलोड कीजिए, साइन अप कीजिए। आप फेसबुक, गूगल सभी से साइन अप कर सकते हो, खुद होकर साइन अप कर सकते हो। डेमो लेक्चर जो है वो भी आप देख सकते हो। किसी के कैटेगरी में जाओगे तो फर्स्ट टू lectures आपको एज ए डेमो लेक्चर आप देख सकते हो। देन कोर्सेज को आपको एंजॉय करना है। डाउनलोड कीजिए MM Academy App। आइए यहाँ पर एडिटोरियल्स की शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं a climate change noise India's role as conductor, तो यहाँ पर जो हम देख रहे थे तो यहाँ पर क्लाइमेट चेंज से जो आ रहा था, यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाला जो है India's change noise India's role as a conductor, तो ये वाला जो एडिटोरियल है हम यहाँ पर कवर करने जा रहे हैं। अब इस एडिटोरियल में अगर हम देखते हैं तो सबसे पहले तो कॉन्टेक्स्ट क्या है, कॉन्टेक्स्ट अगर हमें समझ में आ जाए तो अपने आप पूरा एडिटोरियल समझ में आ जाता है। न्यू दिल्ली जो है उसको यहाँ पर इक्विटी, डिफरेंशिएशन एंड जस्टिस जो है नेट जीरो डिबेट में यहाँ पर इंट्रोड्यूस करने की जरूरत है, ऐसा बोला जा रहा है।
नेट जीरो, नेट जीरो मैंने आपको पहले ही बताया, नेट जीरो इमिशन क्या होता है। देखिए जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि अगर कोई बियर पी रहा है तो अगर उसकी क्षमता है कि वो दो बियर जो है वो पचा सकता है, मतलब दो बियर पीने के बाद वो कुछ भी हलेगा डोलेगा नहीं, एकदम स्थिर रहेगा। अब दो बियर के ऊपर अगर हो जाती है तो फिर उसका शरीर जो है वो डोलने लग जाएगा, है ना, मतलब कुछ गड़बड़ा जाएगा। उसी तरीके से हमारा एनवायरनमेंट भी जो कार्बन इमिशन है उसकी कैपेसिटी होती है सोक करने की, मतलब खुद के अंदर लेने की। जब तक उतना इमिशन हो रहा है तो एनवायरनमेंट को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन उससे ज़्यादा होता है तो फिर हमारा एनवायरनमेंट जो है वो डगमगा जाएगा, जो क्लाइमेट चेंज है इस तरीके की जो हार्मफुल इफेक्ट्स है वो हमें देखने को मिलेंगे। तो नेट जीरो का मतलब वो होता है, नेट जीरो का मतलब ये नहीं है कि आप कुछ भी इमिट ही ना करो, है ना। नेट जीरो का मतलब ये होता है कि आप इमिट करो लेकिन उतना ही करो जितना एनवायरनमेंट जो है वो सोक कर सके, अपने अंदर रख सके। तो ये चीज़ यहाँ पर नेट जीरो डिबेट जो है उसमें इंडिया को बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर चीज़ें जो है वो सही ढंग से लेना। अब थोड़ा बैकग्राउंड हम देख लेते हैं क्या है। रिसेंट विजिट जो है to India United States special presidential envoy for climate John Kerry, इन्होंने यहाँ पर दोनों ही साइड को अपॉर्चुनिटी दी कि यहाँ पर जो क्लाइमेट चेंज है उससे रिलेटेड हम चीज़ों को डिस्कस जो है वो कर सकते हैं, एंड यहाँ पर near term priorities and long term target जो है उसको यहाँ पर बैलेंस कर सकते हैं। क्या है कि देखिए अभी जो दबाव है पूरा डेवलप्ड कंट्रीज पर आ रहा है कि डेवलप्ड कंट्रीज ने पहले इतना इमिशन कर लिया है जिसकी वजह से अभी डेवलपिंग कंट्रीज जो है, क्योंकि क्या है कार्बन इमिशन ये इंपॉर्टेंट भी है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि कार्बन इमिशन ये दर्शाता है कि आप कितना डेवलपमेंट कर रहे हो। अभी के टाइम पर जो फ्यूल है, है ना, जो ऑयल है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। ऑयल बताता है कितना डेवलपमेंट हो रहा है किसी कंट्री में। कोई कंट्री अगर बहुत ज्यादा ऑयल इंपोर्ट कर रही है, इसका मतलब ये है कि वो कंट्री ज्यादा डेवलपमेंट कर रही है, क्योंकि हर इसमें ऑयल लगता है, है ना। अगर कोई कंट्री स्थिर है, कुछ काम ही नहीं कर रही है, तो वहां पर ऑयल की जरूरत पड़ेगी क्या नहीं पड़ेगी। उसी तरीके से कार्बन इमिशन मतलब क्या है, बहुत सारी इंडस्ट्रीज चल रही है, बहुत सारी फैक्ट्रीज चल रही है, बहुत सारी चीजें हो रही है, डेवलपमेंटल चीजें हो रही है जिससे कार्बन इमिशन हो रहा है। मतलब ऐसी कंट्री जहां पर कार्बन इमिशन हो रहा है, हम बोल सकते हैं वो डेवलपमेंट की राह पर बहुत तेजी से बढ़ रही है। अब अगर आप देखोगे ऑलरेडी जो डेवलप्ड कंट्रीज है उनको पहले से कितना भी इमिट करो कोई पाबंदी नहीं थी, है ना। तो डेवलप्ड, अभी जो डेवलप्ड कंट्रीज है, जब वो डेवलपिंग कंट्री थी उस टाइम पर उन्होंने बहुत ज्यादा इमिशन करके अभी वो डेवलप्ड कंट्री बन चुकी है। लेकिन अभी जो डेवलपिंग कंट्रीज है उन पर पाबंदियां लगाई जा रही है कि नहीं आप ये नहीं कर सकते हो, नहीं आप वो नहीं कर सकते हो, फलाना ढिमकाना, ये सब हो रहा है। तो डेवलपिंग कंट्रीज तो अभी किस पर है, डिसएडवांटेज पर है कि यार तुमने तो डेवलपमेंट कर ली, अभी हम क्यों भुगते, तुमने जो भी चीजें की है। ये यहाँ पर चीजें जो है बहुत ज्यादा निकल कर आ रही है। तो यहाँ पर फास्ट ग्रोइंग डेवलपिंग कंट्रीज जो है उनको कार्बन स्पेस जो है डेवलपमेंट के लिए यहाँ पर रिक्वायर्ड है, लेकिन उसी के साथ साथ वल्नरेबल कंट्रीज जो है वो क्लाइमेट चेंज के लिए वल्नरेबल कंट्रीज भी है, है ना। क्योंकि अगर आप देखोगे सीधा जो इंपैक्ट है वो सीधा उन पर भी हो रहा है, जो डेवलप कंट्रीज की वजह से क्लाइमेट चेंज यहाँ पर हो रहा है, है ना। तो इसलिए यहाँ पर इस पर बात करना, इस पर डिस्कशन करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब डिबेट अगर हम देखते हैं ऑन इंडिया कि यहाँ पर नेट जीरो डेट डिक्लेयर करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, है ना, तो ये दो स्ट्रेटेजीज पर रिवॉल्व हो रहा है। बेसिकली इंडिया ने क्या है, नेट जीरो कब तक हो जाओगे भैया बता दो, कब तक हो जाओगे? इंडिया भी डेवलपिंग के राह पर है, तुम डेवलप हो चुके हो यार, तुमको पता है कि कितनी तुम्हारी डेवलपमेंट बढ़ने वाली है, हम अभी डेवलपिंग के राह पर है, हम कैसे बता दें, है ना। तो ये दो अल्टरनेटिव स्ट्रेटेजीज पर घूम रहा है। एक तो यहाँ पर delegitimise long term targets, जो हमारे लॉन्ग टर्म टारगेट्स है उसको डीलिजिटिमाइज करना, है ना। मतलब यहाँ पर क्या है, जो ऑफिशियल तौर पर लॉन्ग टर्म टारगेट्स है उसको सेट ही ना करना, कुछ भी नहीं करना, बिना लॉन्ग टर्म टारगेट के पास जो है डीकार्बनाइजेशन का, ये लिटिल सर्टेनिटी इस तरीके से हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। मतलब लॉन्ग टर्म टारगेट्स अगर हम सेट ना करें, है ना, बिना किसी लॉन्ग टर्म टारगेट के जो हम यहाँ पर डीकार्बनाइजेशन करने की बात करें, क्योंकि हमें अगर पता ही नहीं हो आगे क्या होगा। अब UPSC आप एस्पिरेंट्स हो, अब अगर समझ लीजिए आपने अगर आपका टारगेट जो है वो सेट किया ही नहीं कि एक महीने बाद मेरा कि-, कितना होने वाला है, तो मतलब लॉन्ग टर्म टारगेट अगर आपने सेट किया ही नहीं तो फिर सही ढंग से उसमें सर्टेनिटी आएगी क्या कि उतना ही आपका पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा करके? नहीं होगा। आज आपने किया है कि यार मेरा ये महीने में जितनी पॉलिटिकल lectures हैं MM Academy App पर वो कंप्लीट हो जाने चाहिए, लेकिन अगर आपने सेट किया ही नहीं तो फिर सर्टेनिटी रहेगी कि कंप्लीट होने की? नहीं रहेगी, बराबर है। तो ये यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट जो है वो हमें देखने को मिलता है। Then यहाँ पर इंडिया के एफर्ट जो है फॉर नेक्स्ट डेकेड अगर हम देखते हैं, मतलब इंडिया ने कुछ किया है क्या? बिल्कुल किया है। इंडिया ने जो नेट जीरो इमिशन है उसके तरफ अपनी राह जो है वो ऑलरेडी बढ़ा दी है। मतलब यहाँ पर अगर आप देखोगे एम्बिशियस रिन्यूएबल एनर्जी टारगेट जो है वो इंडिया के हमें देखने को मिलते हैं, जो इंप्रूवमेंट है एनर्जी एफिशिएंसी में वो हमें देखने को मिलती है। प्लस यहाँ पर इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है उसका भी फास्ट पेनिट्रेशन जो है वो हमें देखने को मिलता है इंडिया के एफर्ट्स में। तो इससे हम ये बोल सकते हैं कि नहीं यार, इंडिया जो है वो सीरियस है। कोई भी दुनिया ऐसे नहीं बोल सकती है कि नहीं इंडिया जो है वो सीरियस ही नहीं है, इंडिया तो कुछ सुन ही नहीं रही है, देख ही नहीं रही है, क्योंकि इंडिया बहुत ज़्यादा रिन्यूएबल एनर्जी के लिए, एनर्जी एफिशिएंसी के लिए, है ना, ये बहुत ज़्यादा टारगेट कर रही है। इनफैक्ट अगर आप देखोगे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो भी इंडिया यहाँ पर बिल्डअप करना शुरू कर चुका है। अब यहाँ पर इंडिया को नीड्स टू रिप्लान, रिप्लान करने की जरूरत है। कैसे? यहाँ पर नेट जीरो डिबेट जो है इसको रिफ्रेम करना चाहिए। किस पर्सपेक्टिव से? Planet for the prosperity of people. मतलब यहाँ पर जो प्लेनेट है हमारा, मतलब प्लेनेट इन द सेंस जो हमारा एनवायरनमेंट है उससे रिलेटेड भी, मतलब उसको भी कंसिडर करना चाहिए कि यार नेट जीरो जो हमारी डिबेट रहेगी उसको ऐसा नहीं करना चाहिए कि यार छोड़ो ना बाहर में क्या एनवायरनमेंट क्या करना है, ऐसा नहीं। हमारे प्लेनेट को, हमारे एनवायरनमेंट को भी ध्यान में रखना है। प्लस जो ऐसा नहीं होना चाहिए कि सिर्फ प्लेनेट की तरफ ही ध्यान दे रहे हैं, एनवायरनमेंट की तरफ, अरे इमिशन ही मत करो, अरे कोई इमिशन मत करो, कोई इमिशन ही मत करो, अरे प्रॉस्पेरिटी भी तो देखना चाहिए। मतलब यहाँ पर अगर ऐसा हो जाए कि नहीं हमारा शरीर जो है, हमारे शरीर में ज्यादा अल्कोहल जा रहा है जिसकी वजह से हमारी आंतड़ियां, हमारा लीवर खराब हो रहा है, तो नहीं दारू ही मत पियो, दारू ही मत पियो, दारू ही मत, अरे बाबा जो दारू बेच रहा है उसकी भी तो इकोनॉमी का ध्यान रखो, उसकी इनकम कैसे होगी, है ना। तो यहाँ पर प्रॉस्पेरिटी, प्रॉस्पेरिटी जो है पीपल की, for the prosperity of people, वो भी यहाँ पर देखना बहुत जरूरी है कि यार हम अगर प्लेनेट को मद्देनजर रखते हुए डेवलपमेंट रोक ही दे तो फिर प्रॉस्पेरिटी कैसे होगी लोगों की, तो प्रॉस्पेरिटी को देखना भी जरूरी है। तो ये दोनों चीजों को ध्यान में रखते हुए हमारी डिबेट जो है वो आगे बढ़नी चाहिए।
As climate crisis unfold, climate justice जो है उसमें क्या होना चाहिए, ह्यूमैनिटी रिस्पेक्ट टू प्लैनेट, जो प्लैनेटरी बाउंड्री है और परमिसिबल ग्रीन हाउस गैस है ना, ये भी रहना चाहिए। देन उसके बाद यहाँ पर इंश्योर करना चाहिए कि इक्विटेबल रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है based on past and future emissions, ये भी यहाँ पर रहना चाहिए। मतलब जितना तुमने पास्ट में किया है, जितना वो फ्यूचर में करने वाले हो, उसकी भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी सही ढंग से रहनी चाहिए। ये जो अप्रोच है ये डिफरेंट रहेगा मेयरली ब्लेमिंग डेवलप्ड कंट्रीज। मतलब क्या हो रहा है अब तक कि डेवलप्ड कंट्रीज को ब्लेम किया जा रहा है, जैसे कि हमारा रिजर्वेशन सिस्टम जो है उसमें होता है। रिजर्वेशन सिस्टम में क्या किया जाता है कि जो डेवलप्ड मतलब जो पूर्वज है, है ना, रिजर्वेशन सिस्टम बेसिकली क्या है और क्यों है, वो इसलिए है क्योंकि जो पूर्वज है हमारे उन्होंने कुछ शोषण किया कुछ पर्टिकुलर कम्युनिटी का, और उसकी वजह से अभी वो आगे नहीं बढ़ पाए, उनको अपॉर्चुनिटीज नहीं मिल पाई, तो वो पीछे रह गए। तो उनको यहाँ पर आगे बढ़ने की इजाज़त देना, आज़ादी देना, उनको इक्विटेबल जो अपॉर्चुनिटीज है वो प्रोवाइड करना, तो ये हमें देखने को मिलता है क्या, जो रिजर्वेशन सिस्टम है। लेकिन अभी बहुत सारे लोगों के मन में क्या आता है कि यार पूर्वजों ने जो गलतियां की है उसकी भुगतान अभी हम क्यों भरे, है ना, ये भी आता है। तो इस तरीके से यहाँ पर वो चीज़ जो है वो नहीं रहनी चाहिए कि हम डेवलप कंट्रीज को सिर्फ ब्लेम करते जा रहे हैं कि क्यों तुमने इतना इमिट किया, क्यों तुमने, तुम्हारी वजह से अब हमको सफर करना पड़ रहा है डेवलपिंग कंट्रीज को, ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इसमें अभी बेसिकली क्या है, सब साथ में मिलकर यहाँ पर अगर काम करे तो सही ढंग से यहाँ पर हो सकता है। तो इसमें सोल्यूशन भी बताया गया है। बेसिकली इसमें अगर हम देखते हैं तो क्या किया जा सकता है, तो सबसे पहले तो यहाँ पर जो फॉर्मुलेशन है जिसमें यहाँ पर पर कैपिटा इनकम एंड यहाँ पर एग्रीगेट इमिशन जो है दोनों यहाँ पर आए। मतलब क्या है कि हम यहाँ पर हमारी इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है वो भी देखें, मतलब लोगों की डेवलपमेंट भी देखें, प्लस हमारा यहाँ पर जो प्लेनेट है, जो एनवायरनमेंट है, उसको भी हम यहाँ पर देखें, दोनों को साथ में देखा जाना चाहिए। तो अब यहाँ पर जो वर्ल्ड बैंक है क्लासीफाई करता है हाई इनकम इकोनॉमी को, जिसका gross national per capita income जो है वो 12,536 डॉलर या मोर है 2019 के प्राइसेस के हिसाब से, ठीक है। हाई इनकम कंट्रीज जो है वो यहाँ पर 15 टू 20 ईयर से ज़्यादा उनको नहीं लगनी चाहिए उनको ये नेट जीरो इमिशन अचीव करने के लिए। मतलब यहाँ पर अगर आप देखोगे नेट जीरो इमिशन अचीव करना 2020 ऑनवर्ड से जो डेवलप्ड कंट्रीज है उनके लिए काफी आसान रहना चाहिए। मतलब अगर हम यूरोपियन यूनियन, यूनाइटेड स्टेट्स की बात करते हैं तो नेट जीरो इमिशन जो है 2035 या 40 ज्यादा से ज्यादा 2040 तक एटलीस्ट पहुंच ही जाना चाहिए, इससे ज्यादा उनको वक्त नहीं लगना चाहिए। अगर हम बात करते हैं चाइना की, तो वो यहाँ पर इस इनकम में, ये जो इनकम है इसमें एंटर करेगा 2025 में, तो इसको यहाँ पर 2060 जो है, जो उसने बताया है उतना टाइम नहीं लगना चाहिए, उसको यहाँ पर 2045 तक अचीव कर लेना है। मतलब इसको 2045 तक अचीव कर लेना है जो भी उसका टारगेट है नेट जीरो इमिशन का। अगर हम बात करते हैं इंडिया की, तो वो हाई इनकम इकोनॉमी में 2050 में पहुंचने वाला है, ठीक है।
तो अब यहाँ पर उसका टारगेट जो है वो 2070 तक का रहना चाहिए। तो मतलब अभी अगर हमें सेट करना है कि हम नेट जीरो इमिशन कब तक पहुंच सकते हैं, 2070 जो है वहां तक पहुंचना चाहिए। अब ये जायज भी है क्योंकि अगर आप देखोगे तो इन लोगों ने क्या किया है, इन लोगों ने मतलब चाइना अगर आप देखोगे तो 2045 तक उसने होना चाहिए, लेकिन उसने 2060 जो है वो टारगेट रखा हुआ है, मतलब एक्स्ट्रा ही रखा हुआ है ना, 15 साल एक्स्ट्रा टारगेट रखना क्या मतलब है उसमें। तो इस तरह की चीजें जो है वो हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये चीजें अभी समझ में आ गई होगी। अब यहाँ पर अगर हम स्मॉल स्टेप ऑलरेडी कवर्ड, यहाँ पर जो स्मॉल स्टेप ये वाला जो एडिटोरियल है, बेसिकली अगर हम बात करते हैं इस एडिटोरियल की, कौन से एडिटोरियल की, ये जो यहाँ पर स्मॉल स्टेप आपको नजर आ रहा है ये वाला एडिटोरियल, तो ये वाला जो एडिटोरियल है ये हमने ऑलरेडी जो कवर किया हुआ है। बेसिकली एबॉर्शन जो है उसके बारे में बात कर रहा है, तो इसलिए यहाँ पर एबॉर्शन जो है उसके बारे में बात की जा रही है, तो इसको हमने ऑलरेडी कवर किया हुआ है हमारे सेवेंथ एट्थ april analysis जो है उसमें काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव डिटेल तरीके से मैंने एबॉर्शन जो वाला जो मैटर है इसको कवर किया हुआ है। तो ये अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए, सारे एडिटोरियल्स आप देखा कीजिए, मिस मत किया कीजिए, आज से आप ही का नुकसान होगा, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पेज पर हम जा रहे हैं, इसमें BIMSTEC needs to reinvent itself ये हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो ये वाले में बिमस्टेक के बारे में आपको पूरी इंफॉर्मेशन जो है वो रहनी चाहिए। तो कॉन्टेक्स्ट अगर हम देखते हैं तो बेसिकली यहाँ पर आ रहा है the grouping a work in progress has several obstacles to overcome. यहाँ पर जो बिमस्टेक है, ठीक है, ये ग्रुपिंग है, इसमें ऑब्स्टेकल जो है वो भी काफी सारे हमें देखने को मिल रहा है। कौन कौन से ऑब्स्टेकल है उसके लिए हमें बिमस्टेक को समझना जरूरी है। तो बिमस्टेक बेसिकली क्या है, व्हाट इज बिमस्टेक, ये इंपॉर्टेंट है। बिमस्टेक ये एक एब्रीवेशन है, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म है, the Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation, ठीक है। अब आप कमेंट सेक्शन में मुझे सार्क का जो फुल फॉर्म है वो बताइए, सार्क का फुल फॉर्म क्या है। अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं बे ऑफ बंगाल इनिशिएटिव, मतलब यहाँ पर क्या आ रहा है, बे ऑफ बंगाल आ रहा है, है ना। तो मतलब यहाँ पर जितनी भी कंट्रीज है वो एसोसिएटेड होगी बे ऑफ बंगाल के आसपास, तो यहाँ से हमें ये चीज पता चलती है। तो अब इसमें अगर हम देखते हैं तो ये रीजनल ग्रुपिंग है सात कंट्रीज की South Asia and South East Asia में, जो यहाँ पर एडजेसेंट एरियाज में है बे ऑफ बंगाल के। जैसा मैंने आपको कहा बे ऑफ बंगाल के एडजेसेंट एरियाज में, इसमें हमें India, Nepal, Bhutan, Bangladesh, Sri Lanka, Myanmar, Thailand, ये सब देखने को मिलता है। अब इसमें से जो आपको महरूम कलर में नजर आ रहे हैं ये मतलब स्टार्टिंग से थे, ठीक है, स्टार्टिंग से जब ये फाउंड किया गया था 1997 बैंकॉक डिक्लेरेशन, तो वहां से हमें ये देखने को मिल रहे थे। बाद में ये जो तीन कंट्रीज है नेपाल, भूटान एंड म्यांमार, इन्होंने यहाँ पर ज्वाइन किया था, तो ये भी चीज आपको पता रहना चाहिए। अब यहाँ पर और थोड़ा इसके डिटेल में अगर हम जाते हैं तो हमें देखने को मिलता है इसका फॉर्मेशन जो है वो 1997 में बैंकॉक डिक्लेरेशन जो है उसके थ्रू हमें देखने को मिला। हेडक्वार्टर जो है वो ढाका बांग्लादेश में है। मेन ऑब्जेक्टिव है यहाँ पर टेक्नोलॉजिकल इकोनॉमिक कोऑपरेशन जो मेंबर कंट्रीज है उसमें रहना चाहिए, ठीक है। तो बेसिकली क्या है कि यहाँ पर जो मेंबर कंट्रीज है उनके बीच में सही इकोनॉमिक कोऑपरेशन अगर रहता है, मतलब इसमें हमें बहुत सारी चीज़ें टेक्नोलॉजिकल भी आती है, मतलब इसमें टेररिज्म से रिलेटेड चीज़ें, देन उसके बाद जो फ्री ट्रेड अग्रीमेंट है उससे रिलेटेड चीज़ें, देन उसके बाद जो साइंस एंड टेक है उससे रिलेटेड चीज़ें, है ना। तो ये सभी चीज़ें जो है इसमें इंक्लूड होती हुई हमें देखने को मिलती है। अब यहाँ पर अगर हम देखते हैं फोर्थ समिट, फोर्थ समिट जो इस आ, मतलब लास्ट टाइम जो समिट हुई थी, फोर्थ समिट हमें देखने को मिली थी जो काठमांडू में हुई थी, ठीक है। तो अगर हम इसकी बात करते हैं तो ये काठमांडू में की गई थी, कब की गई थी? 2018 जो है उसमें की गई थी, ठीक है। अब उसके बाद अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर आउटकम जो है इसके कौन कौन से निकल कर आए थे, तो यहाँ पर चार्टर जो है बिम्स्टेक का वो हमें देखने को मिला, परमानेंट वर्किंग कमेटी जो है वो निकल कर आई, बिम्स्टेक डेवलपमेंट फंड जो है वो हमें देखने को मिला, पॉपुलैरिटी जो इंटरनेशनल फोरम है वो हमें आ, निकल कर आई, आउटकम जो निकल कर आए, फ्यू कोर एरियाज जो है उस पर फोकस करना ये यहाँ पर बोला गया। इंडिया को वांट्स एनहांस्ड कनेक्टिविटी, जिससे क्या है कि जितनी भी मेंबर कंट्रीज है एनहांस्ड कनेक्टिविटी जो है होना चाहिए। प्लस यहाँ पर 18 पॉइंट डिक्लेरेशन जो है वो हमें देखने को मिला। अब 18 पॉइंट डिक्लेरेशन क्या है तो इतना डिटेल में हमें घुसने की जरूरत नहीं है, लेकिन शॉर्ट में आपको यहाँ पर पता रहना चाहिए कि BIMSTEC secretariat extra resources enhanced role यहाँ पर रहना चाहिए। जो सेक्रेटरिएट है उसमें एक्स्ट्रा रिसोर्सेज उसको मिलने चाहिए, एनहांस्ड रोल उसका रहना चाहिए। यहाँ पर इंपॉर्टेंस ऑफ ट्रेड उसका एक्नॉलेजमेंट रहना चाहिए, क्योंकि देखिए ट्रेड बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी भी कंट्री के बीच में अगर ट्रेड होता है तो उसके रिलेशंस अपने आप बढ़ जाते हैं। मतलब वहां पर सैंक्शंस लगाना या फिर कुछ आ, मतलब कुछ समझ लीजिए कुछ अगाऊ की चीजें करना वो काफी मुश्किल हो जाती है। तो ट्रेड को एनहांस करना, इन्वेस्टमेंट यहाँ पर करना ही काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए बे ऑफ बंगाल के आसपास वाली है, मतलब स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीज है, है ना। तो ट्रेड में, इन्वेस्टमेंट में यहाँ पर इंपॉर्टेंस उसका एक्नॉलेज करना, टेररिज्म को कंडेम करना, ये इंपॉर्टेंट चीज। देन कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच जो है अगेंस्ट टेररिज्म, ये भी यहाँ पर निकाला गया। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे early conclusions, BIMSTEC convention mutual legal assistance, BIMSTEC coastal shipping agreement, BIMSTEC motor vehicle agreement, BIMSTEC FTA negotiations, free trade agreement negotiations, ठीक है, and multi modal transportation linkage and transit facilities. तो ये यहाँ पर 18 पॉइंट डिक्लेरेशन जो है वो हमें देखने को मिला। इतना डिटेल में फिर से बोल रहा हूँ, घुसने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर रिसेंट डिसीजंस की अगर हम बात करते हैं तो हमें देखने को मिलता है फॉरेन मिनिस्टर जो है उन्होंने ड्राफ्ट क्लियर किया है बिम्स्टेक चार्टर का। इसमें अर्ली एडॉप्शन जो है रिकमेंडेशंस के वो यहाँ पर बताए गए, है ना, मतलब यहाँ पर अर्ली एडॉप्शन जो है वो यहाँ पर होना चाहिए, ऐसा यहाँ पर रिकमेंड किया गया। उन्होंने जो रीजनलाइजेशन है, है ना, वो यहाँ पर किया, मतलब सेक्टर्स के बेसिस पर, सब सेक्टर एक्टिविटी जो उसके बेसिस पर कि हर एक कंट्री जो उसको यहाँ पर मिलना चाहिए, जो रीजनलाइजेशन है वो मिलना चाहिए। मास्टर प्लान जो है फॉर ट्रांसपोर्ट कनेक्टिविटी, उसका भी सुझाव यहाँ पर दिया गया कि ट्रांसपोर्ट कनेक्टिविटी जो है वो रहना है 18 पॉइंट डिक्लेरेशन के तहत, है ना। ये हमें देखने को मतलब जो भी चीजें हैं उसको इंप्लीमेंट करने की चीजें। अब देखिए इससे कंसर्न्स भी कई सारे निकलते हैं। कंसर्न्स कौन-कौन से निकलते हैं तो देखिए सबसे पहले तो है कि जो ट्रेड एंड इकोनॉमिक डोजर है उसके में प्रोग्रेस हमें बहुत कम देखने को मिलती है।
लैक ऑफ प्रोग्रेस देखने को मिलती है। अगर हमें किसी भी कंट्री के साथ अच्छा कोई व्यवहार करना है तो उसमें जो ट्रेड है, है ना, इकोनॉमिक जो आता है, देखिए किसी भी कंट्री, कोई भी कंट्री उसके रिलेशन कैसे हो सकते हैं, तो उसके लिए हमें तीन चीजें यहाँ पर इंपॉर्टेंट रहती है, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल एंड सोशल। तो किसी कंट्री के साथ हमारा सोशल रिलेशन अच्छा रहा तो उस कंट्री के साथ हमारा रिलेशन अच्छे रहेंगे। किस कंट्री के साथ पॉलिटिकल मतलब आइडियोलॉजी अगर सेट होती है दो कंट्रीज के बीच में तो रिलेशन अच्छे रहेंगे। किसी किसी कंट्री में इकोनॉमिक रिलेशन, और किसी में दोनों रिलेशन जो है वो अच्छे रहते हैं, मतलब सभी एक दूसरे पर डिपेंडेंट रहता है, है ना। तो इस तरीके से अगर हम देखें तो नेपाल के साथ हमारा सोशल रिलेशन जो है वो हमें अच्छा देखने को मिलता है, देन इकोनॉमिक रिलेशन जो है वो भी उसके साथ अच्छा है, पॉलिटिकल रिलेशन वहां पर हमारा खराब चल रहा है। अगर हम चाइना देखते हैं तो पॉलिटिकल रिलेशन भी खराब चल रहा है, इकोनॉमिक रिलेशन हमारा अच्छा है, सोशल रिलेशन खराब है। तो इससे क्या हो रहा है, देखिए इकोनॉमिक रिलेशन ये अपने आप में इंडिविजुअल भी स्टैंड कर सकता है, लेकिन पॉलिटिकल सोशल जो है वो इकोनॉमिक के साथ मैच करना चाहिए, क्योंकि इकोनॉमिक जब रहेगा तो ही कंट्री जो है वो इंडिपेंडेंटली यहाँ पर दोनों के साथ व्यवहार जो है वो रख पाएगी और कोई वॉर जैसी सिचुएशन जो है वो नहीं होगी। देन यहाँ पर जो ट्रेड है, गुड्स, सर्विसेज, इन्वेस्टमेंट, वो यहाँ पर होना चाहिए, वो यहाँ पर बहुत कम हो रहा है। मतलब बेसिकली फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो है उसके बारे में यहाँ पर जो है वो चर्चा अच्छे तरीके से होना चाहिए। रेगुलेटरी हार्मोनाइजेशन जो है उसको प्रमोट करना। देन यहाँ पर पॉलिसीज जो है जो रीजनल वैल्यूज डेवलप करती है, वैल्यू चेन, उसको अडॉप्ट करना। नॉन टैरिफ बैरियर को एलिमिनेट करना। देखिए दो तरीके के बैरियर्स होते हैं, बैरियर्स मतलब क्या है, अड़थड़ा, बीच में अड़थड़ा क्रिएट करना। दो तरीके के होते हैं, एक होता है टैरिफ, एक होता है नॉन टैरिफ। टैरिफ बैरियर का मतलब क्या है कि पैसों से रिलेटेड, मतलब इंपोर्ट ड्यूटी हम लगा दे रहे हैं कि कोई हमारा माल आ रहा है चाइना से और उस पर हम समझ लीजिए सौ रुपए की चीज़ है, मोबाइल सौ रुपए का, उस पर दस परसेंट हम इंपोर्ट ड्यूटी लगा रहे हैं, तो यहाँ पर वो एक सौ दस रुपए में जो चीज़ है वो बेची जाएगी, बराबर है। तो ये एक बैरियर क्रिएट कर रहा है। नॉन टैरिफ बैरियर का मतलब क्या होता है, मोबाइल फोन जो है, मोबाइल फोन ये आ, समझ लीजिए अगर हम ऐसा बोलते हैं कि ये मोबाइल फोन एडिबल रहना चाहिए, मतलब जब तक उसको यूज करना है वो यूज कर सकता है, बाद में उसको खाते आना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके की अगर चीज रहती है तो फिर ये हम एक स्टैंडर्ड सेट कर रहे हैं, ये भी बैरियर है, अड़थड़ा है, लेकिन नॉन टैरिफ बैरियर, इसमें पैसों से रिलेटेड कुछ नहीं, स्टैंडर्ड सेट कर रहे हैं। तो ये होते हैं, तो नॉन टैरिफ बैरियर जो उसको एलिमिनेट करना चाहिए, ऐसा भी यहाँ पर बोला जा रहा है। देन यहाँ पर अगर हम अचीवमेंट्स की बात करते हैं तो humanitarian assistance and disaster relief security, इसमें काउंटर टेररिज्म से रिलेटेड हमें काफी अचीवमेंट्स मिली है, साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड, कोस्टल सिक्योरिटी कोऑपरेशन से रिलेटेड, है ना, ये सारी चीजें हमें इंटरनल सिक्योरिटी में देखने को मिलती है, जो हमारा कोर्स चल रहा है। एकेडमिक एंड स्ट्रेटेजिक कम्युनिटी जो है इसने एम्पल एंथुजियाज्म दिखाया है यहाँ पर think tank and other forums के लिए, तो ये भी हमारा अचीवमेंट है। देन हर्डल्स की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर हर्डल्स भी काफी ज्यादा है। सबसे पहला तो है बायलैटरल रिलेशन जो है उसी में टेंशन चल रहा है, जैसे कि इंडिया नेपाल के रिलेशन काफी बुरे चल रहे हैं, इंडिया श्रीलंका रिलेशन अच्छे नहीं चल रहे हैं, बांग्लादेश म्यांमार रिलेशन जो खासकर अगर हम रोहिंग्या का इशू देखते हैं, कॉक्स बाजार, है ना, तो मतलब बेसिकली क्या है जो इसमें मेंबर कंट्रीज है उन्हीं के बीच में टेंशन चल रहा है। सार्क जो है वो सक्सेसफुल क्यों नहीं हो पा रहा है? क्योंकि इंडिया पाकिस्तान के रिलेशन बहुत ही खराब है, तो मतलब सेम प्लेटफॉर्म पे आना ही नहीं चाहते हैं। तो यहाँ पर भी अगर हम देखते हैं तो टेंशन जो है वो चल रहे हैं। देन यहाँ पर अनसर्टेनिटी जो है सार्क होवर, उस पर भी हमें देखने को मिल रही है। चाइना का यहाँ पर जो एक स्पेस वो ग्रैब करने की कोशिश कर रहे हैं, ये भी यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। एंड हाल ही में मिलिट्री कूप जो हमें देखने को मिल रहा है म्यांमार में, वो भी यहाँ पर काफी बड़ा कंसर्न है। अब वे फॉरवर्ड जो है वो यहाँ पर क्या हो सकता है, तो देखिए यहाँ पर ग्रुपिंग जो है उसको री इन्वेंट करने की जरूरत है, मतलब पॉसिबली इसको रीनेम भी किया जाना चाहिए ऐसा बोला जा रहा है। बे ऑफ बंगाल कम्युनिटी ऐसा यहाँ पर देना चाहिए। Should consider holding regular annual summits. देखिए क्या हो रहा है, अभी 2018 में हुई है ना, और चौथी समिट हुई, तो मतलब आप सोचिए कि रेगुलरली हर साल जो है वो हेल्ड किए जाने चाहिए, जिससे क्या है कि एक जो कमरे कनेक्शन है बिल्डअप रहे। With respect to China problem, यहाँ पर इंडिया जो है उसने यहाँ पर मोर इक्विटेबल सोल्यूशन जो है वो यहाँ पर निकालना चाहिए अपने इन्वॉल्वमेंट के साथ। तो ये सारी चीजें जो है वो हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। तो अब पूरा समझ में आ गया आपको। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर हम जाते हैं, जो मैंने आपको बताया था indian express है, उसमें राज्यसभा जो है, तो उसमें जो एडिटोरियल हमें देखने को मिल रहा है एक्सप्लेन सीरीज में, तो उसमें कुछ क्वेश्चन जो है वही आपको बस पता रहने चाहिए। अब वो क्वेश्चंस कौन-कौन से हैं। पहला क्वेश्चन है अंडर आर्टिकल 324 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, जो कैलेंडर है इलेक्शंस का, एक्सक्लूसिव किसका डोमेन है डिसाइड करने का, तो वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का। पार्लियामेंट जो है क्या वो चेंजेस कर सकता है स्केड्यूल में, जो भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने अगर इलेक्शन के स्केड्यूल्स बना दिए तो क्या पार्लियामेंट उसको चेंज कर सकता है? नहीं कर सकता है। यहाँ पर कोर्ट जो है क्या उसकी ज्यूरिसडिक्शन है उसमें चेंजेस करने की, जो भी यहाँ पर बनाए गए हैं, स्केड्यूल बनाया गया है, एक बार अगर स्केड्यूल अनाउंस हो जाता है तो कोर्ट जो उसके पास ज्यूरिसडिक्शन नहीं है कि उसमें चेंजेस वो कर सके। एंड देन क्या ये जुडिशियल रिव्यू के अंडर में आता है? तो देखिए 1993 में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि इलेक्शन कमीशन की जो पावर है वो जुडिशियली रिव्यूएबल है, वो जुडिशियल रिव्यू के अंडर में आती है इलेक्शन कमीशन की पावर्स, ठीक है। तो ये चीज आपको यहाँ पर पता रहना चाहिए, बाकी कुछ भी खास उस एडिटोरियल में नहीं है। देन उसके बाद वेलनेस वर्कफोर्स की जब हम बात करते हैं तो indian express का एडिटोरियल है वेलनेस वर्कफोर्स, ये बेसिकली बात कर रहा है National Commission for Allied and Health Care Professional Bill 2020 की। तो ये बिल जो है ये आपको पता रहना चाहिए क्योंकि ये पास हो ही जाएगा, पास हो ही गया है। मतलब अगर आप देखोगे तो सितंबर 2020 में राज्यसभा में इंट्रोड्यूस किया गया था, मार्च 16 2021 को राज्यसभा से पास हुआ, देन मार्च 24 2021 को लोकसभा से पास हुआ। तो इस तरीके से हमें देखने को मिलता है और ये इंट्रोड्यूस किया गया Ministry of Health and Family Welfare के द्वारा। तो आप समझ लीजिए लॉ जो है उसमें तब्दील हो गया। एंड देन अब यहाँ पर क्या है कि उसके जो फीचर्स है वो आपको पता रहने चाहिए, क्योंकि क्या होता है जो भी लॉज है, जो लॉ में तब्दील हुए हैं उनके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन पूरी रहनी चाहिए, है ना। तो इसके सैलिएंट फीचर्स, सभी जो फीचर्स है वो हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो की फीचर्स की जब हम बात करते हैं तो सबसे पहले कुछ डेफिनेशंस यहाँ पर दिए गए हैं। तो अलाइड हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स में कौन-कौन आते हैं, तो इसमें एसोसिएट आते हैं, टेक्नीशियन आते हैं, टेक्नोलॉजिस्ट ट्रेंड आते हैं, जिससे कि यहाँ पर डायग्नोसिस एंड ट्रीटमेंट जो है किसी भी इलनेस, डिसीज, इंजुरी, इंपेयरमेंट उसमें सपोर्ट किया जा सके।
और इन लोगों ने ये जो है, इन लोगों ने डिप्लोमा जो है या डिग्री जो है इस बिल के तहत यहाँ पर लेनी चाहिए, तभी ये कारणीभूत होंगे। देखिए इसमें ये दिया है, पेनाल्टी दी है कि अगर ये बिल के अगेंस्ट में कोई भी जाकर कुछ चीज़ करता है या फिर कोई भी हासिल करता है या फिर कोई प्रैक्टिस करता है तो पचास हजार रुपए का जुर्माना जो है वो यहाँ पर लगाया जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर ड्यूरेशन जो है डिग्री का, डिप्लोमा का, वो एटलीस्ट टू थाउजेंड आवर्स, मतलब over the period of two to four year जो है वो यहाँ पर रहना चाहिए। देन उसके बाद हमें देखने को मिलता है हेल्थ केयर प्रोफेशनल। अब हेल्थ केयर प्रोफेशनल की अगर हम बात करते हैं तो उसमें हमें सबसे पहले तो साइंटिस्ट देखने को मिलते हैं, देन थेरेपिस्ट जो है वो देखने को मिलते हैं। देन उसी के साथ साथ अगर हम देखते हैं तो कोई भी प्रोफेशनल जो जिसने पढ़ाई की है, एडवाइस, सुपरवाइज जो प्रोवाइड करता है preventive, curative, rehabilitative, therapeutic and, uh, promotional health services, तो ये सभी हमें हेल्थ केयर प्रोफेशनल जो है उसमें देखने को मिलते हैं। क्योंकि आपको क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं, आपको क्वेश्चन आ सकते हैं कि हेल्थ केयर प्रोफेशनल में रिसेंटली जो लॉ लाया गया उसके तहत हेल्थ केयर प्रोफेशनल में कौन-कौन आता है, ऐसे क्वेश्चन आपको आ सकते हैं। ड्यूरेशन जो है डिग्री का वो थ्री सिक्स जीरो जीरो आवर्स, मतलब over the period of three to six year जो है वो यहाँ पर रहना चाहिए। देन उसके बाद हमें allied and health care professional जो है वो देखने को मिलते हैं प्रोफेशंस। इसमें these are maintain the schedule of bill, इसमें लाइफ साइंस प्रोफेशनल्स आते हैं, ये काफी प्रोमिनेंट बन सकता है, ये आपको पूछा जा सकता है। Trauma and burn care professionals, then surgical and anaesthesia related technical और टेक्नोलॉजी प्रोफेशनल्स, देन यहाँ पर physiotherapist, then nutrition science professionals, ये सब हमें यहाँ पर allied and health care professionals में देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर जब हम बात करते हैं national commission for allied and health care professional, तो कमीशन की यहाँ पर बात हो रही है। तो जब कमीशन की हो रही है तो यहाँ पर बिल क्या करता है, बिल सेटअप करता है national commission for allied and health care professional. ठीक है, ये यहाँ पर बिल जो है उसके तहत हमें देखने को मिलता है। अब यहाँ पर क्या होगा, कमीशन में कौन-कौन रहेगा, तो ये भी काफी प्रोमिनेंट क्वेश्चन बन सकता है प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से। इसमें चेयरपर्सन रहेंगे, वाइस चेयरपर्सन रहेंगे, फाइव मेंबर्स रहेंगे at, at the level of joint secretary जो रिप्रेजेंट करेंगे वेरियस डिपार्टमेंट मिनिस्ट्रीज को सेंट्रल गवर्नमेंट में, one representative from directorate general of health service and three deputy directors और मेडिकल सुपरिटेंडेंट जो अपॉइंट किए जाएंगे रोटेशनल बेसिस पर, एम्स दिल्ली एंड मुंबई इस तरीके से। अ, ट्वेल्व पार्ट टाइम मेंबर जो है जो रिप्रेजेंट करेंगे स्टेट काउंसिल को अमंग अदर्स, तो ये हमें यहाँ पर देखने को मिलेंगे। देन उसके बाद यहाँ पर फंक्शंस अगर हम देखते हैं कमीशन के, तो फंक्शंस में हमें क्या-क्या देखने को मिलता है। सबसे पहले तो यहाँ पर जो पॉलिसीज है उसको फ्रेम करना and standard for regulation of education and practice, जो भी एजुकेशन रहेगा, जो भी प्रैक्टिसेस रहेगी उससे रिलेटेड जो भी पॉलिसीज है उसको फ्रेम करना। देन यहाँ पर जो, अ, ऑनलाइन सेंट्रल रजिस्टर है सभी रजिस्टर्ड प्रोफेशनल्स के लिए, उसको बनाना, क्रिएट करना एंड मेंटेन करना। देन यहाँ पर बेसिक स्टैंडर्ड जो है एजुकेशन का, कोर्सेज का, करिकुलम का, स्टाफ क्वालिफिकेशन का, एग्जामिनेशन का, ट्रेनिंग का, है ना, ये यहाँ पर प्रोवाइड करना।
जो भी यहाँ पर मैक्सिमम फी पेएबल रहेगी वेरियस कैटेगरीज के लिए वो सेट करना, एंड यहाँ पर uniform entrance and exit examination जो है अमंग अदर्स ये यहाँ पर प्रोवाइड करना। तो ये कमीशन जो है उसके ये फंक्शंस हमें देखने को मिलते हैं। तो ये चीज़ यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो आपको पता रहना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा ये जो वीडियो है वो ख़त्म होता है। तो आप उनको जो जो चीज़ें मैंने आपसे पूछी है, सबसे पहली चीज़ तो मैंने आपसे ये पूछी है कि आपको रेगुलर मतलब हर रोज़ का यहाँ पर लग रहा है या फिर अल्टरनेट डेज जो है वो सही लग रहा था, जो भी आपको लग रहा है। Then जो भी मैंने आपसे क्वेश्चंस बीच बीच में पूछे हैं वो सभी सवालों के जवाब जो है आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए, सार्क के बारे में इंफॉर्मेशन ज़रूर लिखिए। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में। जय हिंद।